आज बुआ जी बहुत खफा है, सिर्फ इसलिए क्योंकि नायरा की हो जाएगी मौत। बहुत ही शौक लग रहा है बुआ जी को इस बात से। आपको बता दें कि Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में नायरा अब शो से एग्जिट करने वाली हैं, यानी कि उनकी मौत होने वाली है। अब क्या इस खबर पर कैसे आप सभी रिएक्ट करेंगे, ये तो जानने वाली बात है। पहले आपको बता दूं कि क्या है पूरी खबर, तब कीजिएगा रिएक्ट। नमस्कार, मैं स्निग्धा गॉसिप बुआ जी स्टाइल में आपको बताने वाली हूँ कि अब फाइनली एक प्रोमो रिलीज हुआ है Yeh Rishta Kya Kehlata Hai का, जिसमें कार्तिक नायरा की अस्थियां बहाते हुए दिख रहे हैं। यानी कि सीरियल में अब ये ट्विस्ट आने वाला है कि अब नायरा की मौत होने वाली है, Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में। ऐसे में आपको बता दें कि बहुत ही सारे फैंस नाराज़ हैं। ऐसे में बुआ जी तो है ही अपसेट, लेकिन साथ ही साथ फैंस भी बहुत अपसेट हैं नायरा के कि नायरा अगर शो से चली जाएगी तो शो तो बहुत सूना सूना सा हो जाएगा, शो बिना नायरा के बेहद ही अधूरा है। ऐसे में नायरा का इस शो से जाना याना, यानी कि जिस तरीके से शो में दिखाया जा रहा है कि नायरा की मौत हो गई है, वो नायरा की एग्जिट ही एक तरह से, नायरा अगर अब नहीं दिखेंगी, इस बात का खौफ फैंस को सता रहा है। फैंस लगातार सोशल मीडिया पर कमेंट कर करके ये बोलने की आवाज़ उठा रहे हैं कि नायरा को वापस से शो में बुलाया जाए, अगर नायरा नहीं होगी तो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai वो देखेंगे ही नहीं। ऐसे में आपको बता दें कि सभी जिद पर आए हुए हैं, फैंस लगातार कमेंट्स पर कमेंट्स कर रहे हैं और क्या-क्या कमेंट्स कर रहे हैं आपको पता है? ये कमेंट कर रहे हैं कि नायरा के बिना कार्तिक अधूरा है। नायरा के फैंस लगातार नायरा की वापसी की डिमांड कर रहे हैं। नायरा की मौत सीरियल में होना बिल्कुल अनफेयर है। अब क्या होगा नायरा का? क्या नायरा वापस आएगी? फैंस जिस तरीके से आवाज़ उठा रहे हैं नायरा की वापसी को लेकर, ऐसा लग रहा है हो सकता है मेकर्स ऐसे कुछ प्लान्स बनाए कि नायरा के किरदार को कुछ अलग ही ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ कुछ भेज दे। शायद नायरा के किरदार को यानी कि शिवांगी जोशी को एक अलग ही किरदार में अब Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में एंट्री मिल जाए। अगर ऐसा हो जाए तो फैंस की तो आ, खुशी ही खुशी का ठिकाना नहीं होगा, लेकिन ऐसा होना भी तो चाहिए। लेकिन फैंस तो फिलहाल यही विश कर रहे हैं और यही दुआ कर रहे हैं कि नायरा की एग्जिट बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि नायरा की एग्जिट होगी तो कोई सीरियल नहीं देखेगा। बुआ जी तो बिल्कुल सीरियल नहीं देखेंगी, Yeh Rishta है Kya Kehlata Hai, लेकिन नायरा की एग्जिट बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो अब देखना ये दिलचस्प है कि क्या मेकर्स नायरा को वापस से शो में एक नए किरदार में लेकर आते हैं, यानी कि शिवांगी जोशी की होती है वापसी। कमेंट करके आप बताइए कि आप कितने अपसेट हैं। बुआ जी को जरूर बताइएगा आप भी अपसेट हैं या नहीं शिवांगी जोशी के टाटा बाय बाय यानी एग्जिट से। कमेंट कीजिए हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।